से क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। Take the data giving the minimum and maximum temperature of various cities given in the beginning of this chapter table 3.1। इस चैप्टर के शुरुआत में टेबल 3.1 के अंदर आपको मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर्स दे रखे हैं कुछ शहरों के। Plot a double bar graph using the data and answer the following. और उस डाटा को आपको एक डबल बार ग्राफ के ऊपर प्लॉट करना है और फिर इन क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। तो जिस टेबल की ये बात कर रहा है क्वेश्चन, वो टेबल ये है। इस टेबल के अंदर आपको यहाँ सिटी दे रखी है, अहमदाबाद, अमृतसर, बैंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, जयपुर, जम्मू, मुंबई, और इनके मैक्सिमम टेम्परेचर यहाँ पहली लाइन में दे रखे हैं और मिनिमम टेम्परेचर यहाँ दूसरी लाइन में दे रखे हैं। तो इनका पहले आपको डबल बार ग्राफ बनाना है, फिर इनके आंसर्स देने हैं। तो पहले हम ग्राफ बना लेते हैं, उसके बाद इन क्वेश्चंस का हम जवाब देंगे। चलिए, ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले आपको ग्राफ पेपर तैयार करना पड़ता है। इसके अंदर ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर आप यहां दिखाएंगे सिटी को। तो यहां मैंने सिटी लिख लिया है और ये जो सिटीज के नेम है वो यहां पे लिख लिए हैं, अहमदाबाद, अमृतसर, बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, जयपुर, जम्मू, मुंबई। ये जो मैंने डार्क लाइन की हुई है, ये मैंने बेस बनाया हुआ है इन शहरों का। इस बेस के ऊपर ही मैं ये बार्स तैयार करूंगा जो मुझे यहाँ बार बनाने हैं। अब आप देख रहे होंगे कि जो बेस है वो मैंने दो यूनिट के बराबर लिया है। ये इसलिए क्योंकि ये डबल बार ग्राफ बनेगा तो यहाँ पे एक ही बेस के ऊपर यहाँ बनेगा मैक्सिमम टेम्परेचर का बार और यहाँ ऊपर को चढ़ेगा मिनिमम टेम्परेचर का बार, और बीच में इनके स्पेस भी आपको छोड़नी है। अब आते हैं टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस। ये दिखाना है आपको, ये जो ऊपर की तरफ लाइन जा रही है यानी वर्टिकल लाइन, वर्टिकल लाइन के ऊपर आप टेम्परेचर दिखाएंगे कि किस शहर का कितना टेम्परेचर है। उसके लिए पहले आपको स्केल लेना पड़ेगा। स्केल डिपेंड करता है जो नंबर होते हैं उनकी वैल्यू के ऊपर। तो यहाँ वैल्यू बहुत ज़्यादा तो नहीं है, यहाँ लगभग थर्टी फोर्टी तक की ही वैल्यू है। तो मैं एक यूनिट को टेन के बराबर ले लूँगा, यानी यहाँ से यहाँ तक हो गया है टेन डिग्री सेल्सियस। तो टेन टेन ये स्केल लिया है मैंने, ये मेंशन करना पड़ता है आपको सॉल्यूशन में कि एक यूनिट को बराबर टेन डिग्री सेल्सियस लिया गया है। तो टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी ऐसे मैंने यहाँ तक बढ़ा लिया है जहाँ तक मुझे ज़रूरत पड़ रही है। अब जब मैंने एक यूनिट को टेन के बराबर लिया है और इसके अंदर एक यूनिट के अंदर छोटी छोटी टेन यूनिट्स होती हैं, तो यानी जो एक छोटा सा बॉक्स होगा ना, जो इतनी लंबाई जो मैं ये शेड कर रहा हूं, ये वन के बराबर होगी। ये ध्यान रखेंगे आप इसमें। अब क्योंकि बार इसके अंदर दो बनेंगे, एक मैक्सिमम का और एक मिनिमम का, तो वो दोनों बार्स आप सेम तरह के नहीं बना सकते। आपको मेंशन करना पड़ेगा कि मैक्सिमम के लिए आप किस तरह का बार बना रहे हैं और मिनिमम के लिए किस तरह का।
आप दो अलग-अलग कलर्स चूज कर सकते हैं इसके लिए। मैंने क्या किया है कि मैक्सिमम वाले को शेड करके दिखा दिया है, यानी जो बार मैं यहाँ मैक्सिमम के लिए बनाऊंगा उस पर मैं शेड कर दूंगा और जो बार मैं मिनिमम के लिए बनाऊंगा उसे मैं खाली छोड़ दूंगा। तो ये चीज़ें बेसिकली पहले आपको तैयार करनी होती हैं, उसके बाद बार बनाना शुरू करना है। चलिए तो शुरू कर देते हैं। पहला जो है सिटी वो है अहमदाबाद। अहमदाबाद का मैक्सिमम टेम्परेचर 38 डिग्री सेल्सियस है और यहाँ पे मिनिमम 29 डिग्री सेल्सियस है। तो जो आपको पहले दिया हुआ है उसे आप पहले बनाएंगे। तो मैक्सिमम के लिए 38 डिग्री सेल्सियस अहमदाबाद वाले, अहमदाबाद वाला जो ये बेस है इसके ऊपर मैं देखूंगा 38 कहाँ पे आएगा। यहाँ 0 है, 10, 20, 30 और यहाँ पे 40। तो 40 से 2 नीचे चलूंगा तो 2 कम हो जाएंगे, तो 40 में से जब 2 माइनस करेंगे तो वो 38 हो जाएगा। ये मैंने मार्क कर लिया है। अब इसी का मिनिमम देखते हैं। अहमदाबाद का मिनिमम है 29 डिग्री सेल्सियस, तो 10, 20 और ये 30, 30 से एक कम करेंगे नीचे की तरफ तो ये 29 हो जाएगा। तो मैंने मार्क कर लिया है। मार्क आप पहले कर लें, उसके बाद स्केल से इनको जोड़ दें नीचे की तरफ, बार तैयार कर दें इस तरह से। ये करने के बाद आपको इसमें शेड करना पड़ेगा क्योंकि ये पहला जो बार है वो मैक्सिमम का है और मैक्सिमम को ही मैं यहाँ पे शेड करके मुझे दिखाना है, तो इसे मैं शेड कर देता हूँ। मैं यहाँ पे रफली शेड कर रहा हूँ, आप एग्जाम के अंदर थोड़ा और ज़्यादा सफाई से और डार्क इसको शेड करना। अब जैसे मैंने अहमदाबाद का किया है, सेम टू सेम उसी तरह से आपको बाकी शहरों का करना है। चलिए अमृतसर पे आते हैं। अमृतसर का मैक्सिमम टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस, तो पहले मुझे मैक्सिमम ही बनाना है। 10, 20, 30, 30 से ऊपर मैं 7, ये छोटी जो यूनिट्स है ना ये 7 चलूंगा और इनमें जो बीच की ये बारीक लाइन होती है ना ये 5 को दिखाती है। तो यहाँ 30 हो गया, यहाँ 35 हो गया, ये 36 और 37, इसके ऊपर 2 यूनिट्स और चलूंगा तो ये 37 हो गया। अब इसी का मिनिमम दिखाना है 26 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ 10, 20, ये 25 की लाइन आ गई और इससे ऊपर एक ये हो गया है 26। पहले मार्क कर लिया, मार्क करने के बाद इनको बेस से नीचे जोड़ के इनका बार तैयार कर दिया। अब पहला जो बार है वो मेरा मैक्सिमम का है तो मुझे इसको शेड करना है। ये मैंने इसे शेड कर दिया। आगे बढ़ते हैं, बेंगलोर, तीसरा जो शहर है वो बेंगलोर है। बेंगलोर का 28 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम है, तो पहले मुझे मैक्सिमम बनाना है। 10, 20, ये 25 हो गया बीच में, और 26, 27, 28, इससे ऊपर 3 चलेंगे, 25 से 3 चलेंगे तो 28 हो गया। इसका मिनिमम है 21 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पे 10, 20 और एक ऊपर चला तो हो गया 21। मार्क कर लिया, जोड़ देते हैं नीचे, बार तैयार कर देते हैं।
पहला मैक्सिमम का है, इसे शेड करना है, इसे शेड करते चलेंगे। नेक्स्ट है चेन्नई। चेन्नई के अंदर मैक्सिमम टेम्परेचर 36 डिग्री सेल्सियस है, तो यहाँ पे 36 चलते हैं ऊपर, 10, 20, 30, ये 35 हो जाएगा यहाँ बीच में, और इससे एक ऊपर हो जाएगा 36। इसी का मिनिमम है 27 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ 10, 20, 25, 26, 27, ये 27 हो जाएगा। इनको जोड़ देते हैं, जोड़ते ही ये बार दोनों तैयार। और बार बनाने के बाद आप इसमें शेड करना ना भूलें, इसी से इनका जो है डिफरेंस पता चलता है कि ये बार कौन से टेम्परेचर का है और दूसरा वाला कौन सा है। नेक्स्ट जो शहर है वो है दिल्ली। 38 डिग्री सेल्सियस है मैक्सिमम, तो दिल्ली के ऊपर यहाँ पहले मैं 38 डिग्री देखूंगा, 10, 20, 30, ये 35, 36, 37, 38, तो ये जो 5 वाली लाइन थी इससे 3 ऊपर चलेंगे तो 38 हो जाएगा। मिनिमम है 28 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पे 10, 20, 25, 26, 27, 28, यहाँ पे 28 हो जाएगा। इन्हें जोड़ते ही बार तैयार। पहला वाला मैक्सिमम का है तो शेड करना है। ये आप ध्यान रखना कि अगर आप पहले मैक्सिमम को ले रहे हैं तो हर बार पहले मैक्सिमम ही बनाना है, ऐसे गलती मत कर देना कि यहाँ पे मैक्सिमम बना दिया, यहाँ मिनिमम, अगले वाले में उल्टा कर दिया, ये गलती मत करना। नेक्स्ट है जयपुर, 39 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम, तो पहले 39 यहाँ बनाएंगे, 10, 20, 30, 35 और 35 से 4 यूनिट्स ऊपर, 36, 37, 38, 39, यानी 40 से एक नीचे 39 हो गया। इसका मिनिमम है 29 डिग्री सेल्सियस, तो 10, 20 और यहाँ 30 हो गया ना, तो 30 से एक नीचे आ जाएंगे तो ये 29 हो जाएगा। पहले मार्किंग कर ले ठीक से, उसके बाद इन्हें ज्वाइन कर दें। ये मैंने ज्वाइन करके दोनों बार बना दिए। पहला वाला मैक्सिमम का है और वो मैं शेड करता हुआ चल रहा हूं। आप एग्जाम में दो अलग-अलग कलर्स का यूज करेंगे तो और भी ज्यादा अट्रैक्टिव लगेगा आपका क्वेश्चन। नेक्स्ट है जम्मू, 41 डिग्री सेल्सियस, तो 10, 20, 30, 40 और 40 से एक ऊपर चलेंगे तो 41 हो गया। इसका मिनिमम है 26 डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पे 10, 20, ये 25 की लाइन आ गई और ये हो गया एक ऊपर 26।
इन्हें जोड़ते ही बार रेडी, पहला वाला मैक्सिमम का है और इसे शेड करना है। नेक्स्ट जो है वो है मुंबई, मैक्सिमम टेम्परेचर 32 डिग्री सेल्सियस। तो मुंबई पे आते हैं, 10, 20, ये 30 और 31, 32। तो 30 से ऊपर दो छोटी यूनिट्स को लेंगे तो वो 32 बन जाएगा। मिनिमम है 27, तो यहाँ पे 10, 20, 25 की लाइन दिख गई मेरे को, और इससे दो ऊपर 26, 27, तो यहाँ पे 27 आ जाएगा। पेंसिल आपकी पैनी होगी, शार्प होगी, तो आपकी जो लाइनिंग होगी वो बिल्कुल साफ होगी एकदम, जो यूनिट्स है वो प्रॉपरली कवर करेगा। पहला जो है मैक्सिमम टेम्परेचर है, इसे आपको शेड करना है। तो ये तो बन गया है डबल बार ग्राफ। इसके बाद इसमें जो क्वेश्चंस हैं उनके जवाब देते हैं। पहले क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, Which city has the largest difference in the minimum and maximum temperature on the given data. इस डाटा के ऊपर आपको ये बताना है कि वो कौन सा शहर है जिसके मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर में बहुत ज्यादा, यानी कि सबसे ज्यादा डिफरेंस है। अब वो डिफरेंस आपको यहाँ नजर से ही पता चल जाएगा, जिसके बीच में भी, जैसे यहाँ पे ये दो बार हैं, ये मैक्सिमम का है, ये मिनिमम का है, तो इसके बीच में जो डिफरेंस है ना वो ये हाइट है, ये हाइट जो है यही डिफरेंस है। अब जिसकी हाइट सबसे ज्यादा होगी ना इनके बीच में, उसका ही डिफरेंस सबसे ज्यादा होगा। यहाँ देखिए ये हाइट इतनी है, ये इससे भी ज्यादा है, ये इससे कम है, ये इससे थोड़ी ज्यादा है, ये इसके बराबर है, ये और कम हो गई। यहाँ पे मैं नजर मार रहा हूं, देखिए ये, ये जो जम्मू दिख रहा है ना आपको, जम्मू में मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर के बीच में ये जो डिफरेंस है ना हाइट का, ये डिफरेंस ये सबसे ज्यादा है। तो जम्मू ही वो शहर है जहां पे मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर के बीच में सबसे ज्यादा डिफरेंस है। तो पहले का जो आंसर हो जाएगा हमारा वो होगा जम्मू। तो ये फर्स्ट का आंसर है जम्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is the hottest city and which is the coldest city. सबसे गर्म शहर कौन है और सबसे ठंडा शहर कौन सा है। तो देखिए ये टेम्परेचर दे रखा है, टेम्परेचर का मतलब होता है गर्मी, और टेम्परेचर की वैल्यू जितनी ज्यादा होती है वो गर्मी ज्यादा होती है, और टेम्परेचर की वैल्यू जितनी कम होती है वो गर्मी कम होती है। यानी हॉटेस्ट शहर देखने के लिए हमें ये देखना होगा कि मैक्सिमम टेम्परेचर किसका सबसे ज्यादा है यहाँ पे। तो यहाँ हाइट से ही पता चल जाएगा। मैं 40 को लेके चल रहा हूँ, ये 40 से कम है, ये और भी ज़्यादा कम है, ये तो बिल्कुल ही कम है, ये थोड़ा कम है, ये भी कम है, ये यहाँ पे और कम है, 40 से भी कम है, और यहाँ ये 40 से ज़्यादा आ रहा है। तो ये जो जम्मू है ना, इसका मैक्सिमम टेम्परेचर 40 से ज़्यादा है, यानी इसकी हाइट यहाँ सबसे ज़्यादा है, इसका मैक्सिमम टेम्परेचर सबसे ज़्यादा है, तो ये शहर सबसे गर्म होगा, तो हॉटेस्ट सिटी होगा जम्मू।
अब कोल्डेस्ट सिटी देखने के लिए मैं मिनिमम टेम्परेचर देखूँगा कि किसका टेम्परेचर जो मिनिमम है सबसे कम किसका है। सबसे कम का यहाँ देखें, अब आपको ब्लैंक वाले जो बार्स हैं इन पे ध्यान देना है कि सबसे हाइट कम किसकी है। तो यहाँ मैं देख रहा हूँ ये जो बेंगलोर है ना, इसकी हाइट बाकी सबसे कम है, यानी बेंगलोर का मिनिमम टेम्परेचर सबसे कम है। जब टेम्परेचर सबसे कम है तो यहाँ पे गर्मी कम होगी, गर्मी कम होगी तो यानी कि ठंडक होगी। तो कोल्डेस्ट सिटी यहाँ पे होगा Bangalore. Third question, name two cities where maximum temperature of one was less than the minimum temperature of the other. ये क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से समझिए, इसमें बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं। दो ऐसे शहर बताइए जहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर मिनिमम टेम्परेचर से भी कम है, यानी दूसरे वाले के। ये कहना ये चाह रहा है कि ऐसे दो शहर बताइए जिनका मैक्सिमम टेम्परेचर किसी और शहर के मिनिमम टेम्परेचर से भी कम है। तो वो कैसे पता चलेगा? वो आपको इस टेबल में भी पता चल जाएगा या यहाँ पे भी पता चल जाएगा। यहाँ पे ये देखना है आपको कि ऐसे दो बार्स देखने हैं कि जहाँ मैक्सिमम टेम्परेचर किसी के मिनिमम टेम्परेचर से भी कम आ रहा हो। अब ये देखिए, ये अहमदाबाद है। अब अहमदाबाद का टेम्परेचर जो मैक्सिमम है वो है 38। अब 38 से कोई बड़ा है यहाँ पे ब्लैंक वाला यानी मिनिमम वाला? कोई भी नहीं है। तो जब हम इसे ऐसे देखते हुए चलेंगे ना, तो हम ये देखेंगे कि बेंगलोर और जयपुर, बेंगलोर ये रहा और जयपुर ये रहा। बेंगलोर पे और जयपुर पे ध्यान दीजिए, बेंगलोर का जो मैक्सिमम टेम्परेचर है उसकी हाइट इतनी है और जयपुर का जो मिनिमम टेम्परेचर है उसकी हाइट बेंगलोर के मैक्सिमम से भी ज्यादा है। यानी बेंगलोर का मैक्सिमम टेम्परेचर जयपुर के मिनिमम टेम्परेचर से भी कम है। यहाँ टेबल में भी देख लीजिए, बेंगलोर का मैक्सिमम टेम्परेचर है 28 डिग्री सेल्सियस और जयपुर का है 29 डिग्री सेल्सियस मिनिमम, यानी बेंगलोर का मैक्सिमम जयपुर के मिनिमम से भी कम है। तो एक शहर तो ये हो गया बेंगलोर और जयपुर। तो थर्ड में एक तो हो गया है बेंगलोर एंड जयपुर। अब एक और बताना है इसके अंदर, वो मैं यहीं बता देता हूं। देखिए बेंगलोर का मैक्सिमम टेम्परेचर 28 डिग्री सेल्सियस है और दूसरा शहर है इसके अंदर अहमदाबाद, इसका 29 डिग्री सेल्सियस मिनिमम है। यानी इसके मैक्सिमम, बेंगलोर का मैक्सिमम अहमदाबाद के मिनिमम से भी कम है। तो दूसरा ये हो गया बेंगलोर और अहमदाबाद, बेंगलोर एंड अहमदाबाद।
तो आप यहाँ पे हाइट पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे नंबर्स पे भी देख सकते हैं। फोर्थ पार्ट देखिए, name the city which has the least difference between its minimum and the maximum temperature. वो शहर बताइए जिसके मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर के अंदर बहुत कम डिफरेंस है, बहुत ही कम डिफरेंस। जैसा फर्स्ट क्वेश्चन था ना, उसमें तो पूछा था बहुत ज्यादा डिफरेंस, यहाँ पे इसका उल्टा है। वो शहर बताइए जिसके मिनिमम और मैक्सिमम में बहुत कम डिफरेंस है। अब हमें यही देखना है कि इनमें वो कौन सा शहर है जिसके दोनों बार्स में डिफरेंस कम है। तो ध्यान से अगर आप देखें, ये थोड़ा कम आ रहा है, ये, ये, ये ज़्यादा है, ये भी ज़्यादा है। यहाँ मुंबई पे देखिए, मुंबई में मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर के बीच में ये बस हाइट में इतना ही डिफरेंस है। तो मुंबई के अंदर मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर में बहुत थोड़ा डिफरेंस है और यहाँ लीस्ट पूछा है यानी कि थोड़ा डिफरेंस। तो इसका आंसर होगा मुंबई। फोर्थ पार्ट का आंसर होगा मुंबई। बस क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।